भारत के चिकित्सा और वैज्ञानिक समुदाई के सामने वास्तव में एक बड़ी चुनौती वैश्विक रूप से कोविट महामारी से प्रभावी ढंग से लड़ने में नुवेल कुरोना वाइरस के उभरते म्यूटेशन्स यानि उत्परिवर्तन है जिस दिन से महामारी शुरू हुई है इस वाइरस में हजारों उत्परिवर्तन हुए है और दुनिया के कुछ हिस्सों में इन में से कुछ उत्परिवर्तन अधिक संक्रा मखो गए है वाइरस के इन परिवर्तित रूपों को म्यूटेंट या वेरियंट भी कहा जाता है कोरोना वाइरस का ये वेरियंट दुनिया भर में COVID-19 के केसों में नए उचाल ला रहा है इसलिए इनके प्रसार को कुशलता पूर्वक जाचने के लिए उनके प्रकार और उत्परिवर्तन को समझना बेहद जरूरी है विज्यान से आत्म निर्भर भारत के इस एपिसोड में हमें इन वाइरल म्यूटेशन की बहतर समझ मिलेगी हम ये भी देखेंगे कि भारत कैसे वाइरल म्यूटेशन को ट्रैक और ट्रेस करने की एक कुशल और प्रभावी प्रणाली बनाने के लिए अनुसंधान प्रयोक्षालाओं का एक मजबूत नेटवर्ग बना रहा है जो एक आत्म निर्भर भारत के निर्माण में विज्यान का लाब उठाने की एक महत्वपूर्ण पहल है हम वाइरल जीनोम सीक्वेंसिंग को गहराई से समझेंगे और ये सार्स कोव टू की पहचान तथा उसका नैतानिक परीक्षन करने में वैज्यानिकों की मदद कैसे कर रहा है और बीमारी भैलने के प्रबंधन के लिए टीके और अन्य उपकरण विक्सित करने में कैसे कार है इन सब की गहन जानकारी लेंगे अंत में हम हैदराबाद स्थित्दवा कंपनी बायलोजिकल इद्वारा विक्सित की जा रही नई स्वदेशी कोविट वैक्सीन कोर्बे वैक्स पर एक नजर डालेंगे और ये भी समझेंगे कि भारव सरकार ने इस कंपनी को 30 करोड वैक्सीन बनाने का अग्रिमादेश क्यों दिया है